नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। द्वितीय इंटर स्तरीय आवेदन में सुधार का मौका आज से। KK Pathak के लौटने पर मुख्य सचिव का बयान। इस बार सरकारी स्कूलों में समय पर मिलेंगे बच्चों को किताबें। नौकरी के बदले जमीन मामले पर कोर्ट में हुई सुनवाई, इस दिन आएगा फैसला। अफगानिस्तान के खिलाफ जीत दर्ज कर रोहित शर्मा के नाम जुड़ी खास उपलब्धि। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। द्वितीय इंटर स्तरीय आवेदन में सुधार का मौका आज से। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जिनके द्वारा द्वितीय इंटर स्तरीय परीक्षा के लिए आवेदन किया गया है तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि आज यानी कि 18 जनवरी 2024 से Bihar कर्मचारी चयन आयोग यानी कि बीएसएससी की ओर से द्वितीय इंटर स्तरीय परीक्षा के आवेदन में सुधार करने का मौका दिया गया है। ऐसे में अभ्यर्थी अपने आवेदन में आज से सुधार कर सकते हैं। वही सुधार करने की अंतिम तारीख 18 फरवरी 2024 तक निर्धारित की गई है। बता दें कि इसकी प्रारंभिक परीक्षा मार्च में आयोजित की जा सकती है। वहीं इसके अलावा आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों की संख्या साढ़े पच्चीस लाख है, इसलिए यह परीक्षा कई चरणों में आयोजित की जाएगी। मालूम हो कि इस परीक्षा के माध्यम से बारह हजार एक सौ निन्यानवे पदों पर नियुक्ति की जानी है। Bihar में धान की खरीद की रफ्तार धीमी। Bihar में 15 फरवरी 2024 तक धान की खरीद की जानी है। ऐसे में इस बार Bihar सरकार के द्वारा 45 लाख मीट्रिक टन धान खरीद का लक्ष्य रखा गया है, लेकिन अब तक केवल 25 लाख इकसठ हजार मीट्रिक टन धान की ही खरीद की जा सकी है। इस बारे में Bihar सरकार की खाद्य आपूर्ति मंत्री लेसी सिंह के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि सरकार की ओर से पूरी कोशिश है कि लक्ष्य के अनुरूप धान की खरीद हो जाए। हालांकि इस बार बोनस अभी तक घोषणा नहीं की गई है। बाजार में सरकार की तय से अधिक राशि किसानों को मिल रही है। उन्होंने कहा कि 15 फरवरी तक धान खरीदना है और किसानों को बाजार में अच्छा मूल्य मिल रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वर्तमान वित्तीय वर्ष में धान खरीद में Bihar में तिरपन दशमलव पांच प्रतिशत के साथ सुपौल अव्वल है। वहीं दूसरे स्थान पर इकतालीस दशमलव छह प्रतिशत के साथ बेगूसराय और तीसरे स्थान पर छत्तीस दशमलव सात शून्य प्रतिशत के साथ सीतामढ़ी है। इस बार सरकारी स्कूलों में समय पर मिलेंगे बच्चों को किताबें। शैक्षणिक सत्र 2024-25 में Bihar के सरकारी स्कूलों में पहली से आठवीं तक के में पढ़ने वाले बच्चों को सही समय पर किताब उपलब्ध करवा दी जाए, इसको लेकर Bihar सरकार की ओर से प्लान तैयार कर लिया गया है, जिसके तहत Bihar राज्य पाठ्य पुस्तक प्रकाशन निगम की ओर से जनवरी के शुरुआत में ही दो करोड़ से अधिक किताबें प्रखंडों में पहुंचा दी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार इस बार प्रखंडों में सवा नौ करोड़ किताबें पहुंचाने का लक्ष्य पंद्रह मार्च दो हजार चौबीस तक निर्धारित किया गया है, ताकि एक अप्रैल से नए सत्र के शुरू होने पर सभी बच्चों को समय पर किताबें मिल जाए। मालूम हो कि प्रखंडों में कक्षावार किताबों का सेट बनाकर पहुंचाया जा रहा है। रामलला की Pran Pratistha के दिन महावीर मंदिर में होगा यह कुछ खास। 22 जनवरी को अयोध्या में भगवान राम की Pran Pratistha होने वाली है। ऐसे में इसको लेकर तैयारियां जोरों शोरों से चल रही है। इसी कड़ी में Bihar की राजधानी पटना में स्थित महावीर मंदिर में भी भगवान रामलला की Pran Pratistha के दिन काफी कुछ खास होने वाला है, जिसके तहत इस दिन पूरे मंदिर को फूलों से सजाया जाएगा। सुबह नौ बजे से महावीर मंदिर के दक्षिणी कोने पर स्थित सीता राम की प्रतिमा के समक्ष अखंड कीर्तन का आयोजन किया जाएगा। रात नौ बजे तक रामचरित का राम जन्म प्रसंग एवं अन्य रामधुन कीर्तन आयोजित किया जाएगा। बता दें कि इस दिन दोपहर दो बजे से मंदिर में भक्तों के बीच शुद्ध देशी घी का हलवा प्रसाद के रूप में वितरण किया जाएगा। अयोध्या में होने वाले Pran Pratistha समारोह का सीधा प्रसारण महावीर मंदिर परिसर में लगे एलईडी स्क्रीन पर किया जाएगा। शाम छह बजे महावीर मंदिर प्रांगण में एक हजार एक सौ दीप जलाए जाएंगे। इस मौके पर दस हजार किलो नैवेद्यम भी तैयार किया जा रहा है। हड़ताल पर गए शिक्षकों के खिलाफ एक्शन में शिक्षा विभाग। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के उच्च शिक्षा निदेशक डॉक्टर रेखा कुमारी के द्वारा राज्य के सभी विश्वविद्यालयों के कुलपति को एक चिट्ठी लिखी गई है, जिसमें कहा गया है कि 12 जनवरी को हड़ताल पर गए राज्य के सभी विश्वविद्यालयों से ऐसे शिक्षक और शिक्षकेतर कर्मियों की सूची शिक्षा विभाग को सौंपी जाए। बता दें कि विभाग की ओर से यह सूची तीन दिनों के अंदर मांगी गई है। मालूम हो कि शिक्षा विभाग के निर्देशों के खिलाफ बारह जनवरी को B R A B U समेत सभी विश्वविद्यालयों में शिक्षक और शिक्षकेतर कर्मी सामूहिक अवकाश पर थे। बता दें कि उच्च शिक्षा निदेशक के द्वारा रजिस्ट्रार को एक फॉर्मेट भेजा गया है, जिसमें उन्हें जानकारी भेजनी है। इसमें हड़ताल पर गए शिक्षकों के नाम, पदस्थापन स्थल, हड़ताल की अवधि देनी है। KK Pathak के लौटने पर मुख्य सचिव का बयान। इन दिनों शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak अवकाश पर हैं। हालांकि उनका यह अवकाश 17 जनवरी तक था। ऐसे में आज KK Pathak लौटेंगे या नहीं, अवकाश पर रहेंगे, इसको लेकर जब मुख्य सचिव आमिर सुबहानी से सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि KK Pathak के द्वारा अपनी अवकाश की अवधि बढ़ा दी गई है। उन्होंने सरकार को इकतीस जनवरी तक अवकाश बढ़ाने के लिए आवेदन दिया है। उन्होंने कहा कि आवेदन अभी विचाराधीन है। ऐसे में माना जा रहा है कि KK Pathak के लौटने तक शिक्षा विभाग के सचिव वैद्यनाथ यादव और अपर मुख्य सचिव स्तर के कामकाज को देखेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि KK Pathak 8 जनवरी से अवकाश पर हैं। ट्रक के कंटेनर से 6000 लीटर विदेशी शराब बरामद। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्कर से जुड़े मामले सामने आते रहते हैं। बता दें कि ताजा मामला पूर्णिया के धमदाहा थाना क्षेत्र के इटहरी के प्रियंकर गांव से लगे सत्संग भवन के समीप का है, जहां गुप्त सूचना के आधार पर धमदाहा के प्रभारी थानाध्यक्ष अंशु प्रिया के द्वारा टीम के साथ छापेमारी करते हुए सड़क किनारे खड़ी महाराष्ट्र की नंबर प्लेट वाली ट्रक के कंटेनर से छह सौ इक्यासी कार्टन में बंद छह हजार एक सौ तीन दशमलव आठ लीटर विदेशी शराब की खेप बरामद की गई है, जिसकी कीमत करीब 45 लाख रुपए आंकी जा रही है। बता दें कि पुलिस के द्वारा ट्रक को कब्जे में ले लिया गया है। फिलहाल पुलिस इसको लेकर आगे की कार्रवाई में जुटी हुई है। Bihar में कम बच्चे वाले Bihar में कम बच्चे वाले Anganwadi होंगे बंद। बीते दिन Bihar सरकार के समाज कल्याण विभाग के द्वारा समीक्षा बैठक की गई, जिसमें यह निर्णय लिया गया कि Bihar में वैसे Anganwadi केंद्रों को बंद कर दिया जाएगा जहां बच्चों की उपस्थिति कम होगी। वहीं इसके अलावा राज्य के वैसे जिलों में 1200 नए Anganwadi केंद्र खोले जाएंगे जहां अभी केंद्रों की संख्या कम है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वर्तमान में राज्य में एक लाख दस हजार केंद्रों का संचालन किया जा रहा है, जहाँ बच्चों को पोषाहार सहित अन्य सरकारी योजनाओं का लाभ दिया जाता है। मालूम हो कि विभाग की ओर से नए केंद्र संचालन के लिए जिलों को दिशा निर्देश दिया जा चुका है। अधिकारियों के मुताबिक 1200 नए Anganwadi केंद्रों का संचालन सरकारी भवनों में होगा। इसके लिए स्कूल परिसर की भी खोज की जाएगी, जिसमें केंद्र का संचालन होगा।
गया में 20 जनवरी को लगेगा रोजगार मेला। अगर आप रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि 20 जनवरी 2024 को गया में एचसीएल कंपनी के द्वारा एक दिवसीय रोजगार मेला का आयोजन किया जाने वाला है, जिसमें साइंस स्ट्रीम से बारहवीं पास या फिर अपीयरिंग अभ्यर्थी भाग ले सकते हैं, जिनके द्वारा साठ फीसदी अंक प्राप्त किया हो। बता दें कि इस रोजगार मेला के तहत सौ पदों पर बहाली की जाएगी। मालूम हो कि इस रोजगार मेला का आयोजन सुबह दस बजे से केंद्र स्थित नियोजनालय कार्यालय में किया जाएगा। ऐसे में वो लोग जो इस रोजगार मेला में भाग लेना चाहते हैं वह अपने साथ कागजात में biodata, Aadhaar card, PAN card, bank detail लेकर आयोजन स्थल पर पहुंचे। वहीं इसके अलावा इस रोजगार मेला में भाग लेने के लिए अभ्यर्थी का एनसीएस पोर्टल पर निबंधन होना अनिवार्य है। Cyber fraud ने एक फेसबुक न्यूज पेज को किया हैक। आए दिन Cyber fraud से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। इसी कड़ी में एक नया मामला सामने आया है। दरअसल Bihar शरीफ के एक लोकल न्यूज का फेसबुक पेज हैक कर लिया गया है, जिसको लेकर पेज ऑनर राजकुमार मिश्रा के द्वारा सात जनवरी को साइबर थाना में मामला भी दर्ज कराया गया, जिसके बाद जांच में यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि यह हैक पाकिस्तान के हैकर्स गिरोह के द्वारा किया गया और इस पेज को मोटी रकम में राजस्थान के साइबर गिरोह में बेच दिया गया है। वहीं पुलिस के द्वारा इस मामले में दो सदस्यों को गिरफ्तार भी किया गया है, जिसके बाद पूछताछ में यह जानकारी सामने आई है कि इस गिरोह के द्वारा 50 से अधिक फेसबुक पेज को हैक किया जा चुका है। गिरफ्तार Cyber fraud के मोबाइल से कई लिंक मिले हैं, जिसकी जांच चल रही है। इसके अलावा यह भी बताया जा रहा है कि पेज हैक होने के बाद Cyber fraud इस पेज पर लाइव भी आया था। Pran Pratistha के दिन JDU ने PM से की ये बड़ी मांग। 22 जनवरी को अयोध्या में होने वाले रामलला की Pran Pratistha को लेकर पूरे देश में हर्षोल्लास का माहौल बना हुआ है। इसी बीच भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी के द्वारा पत्रकारों से बातचीत करते हुए एक बड़ा बयान दे दिया गया है। उन्होंने कहा कि भगवान राम अयोध्या में स्थापित हो रहे हैं, ये अच्छी बात है। काफी समय से लोग इस दिन का इंतजार कर रहे थे, लेकिन बेरोजगारी से मुंह नहीं मोड़ा जा सकता। उन्होंने कहा कि बेरोजगारी और महंगाई एक बड़ा मुद्दा है। क्या देश से यह खत्म हो गया है? जब पीएम मोदी आए थे उस दौरान अरहर की दाल पैंसठ रुपए किलो थी, आज वह दाल एक सौ पचासी रुपए किलो हो गई है, इसलिए इस पर भी विचार होना चाहिए। उन्होंने कहा कि Pran Pratistha के दिन महंगाई और बेरोजगारी पर भी घोषणा हो तो माहौल कुछ अलग हो जाएगा। भूखे भजन न होई हो गोपाला कहते हुए उन्होंने कहा कि रोजगार तथा महंगाई पर घोषणा होनी चाहिए। नौकरी के बदले जमीन मामले पर कोर्ट में हुई सुनवाई, इस दिन आएगा फैसला। रेलवे में नौकरी के बदले जमीन मामले को लेकर ईडी की पहली चार्जशीट पर दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट में सुनवाई की गई और इस सुनवाई के फैसले को सुरक्षित रख लिया गया है, जो कि 20 जनवरी को सार्वजनिक किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस मामले को लेकर ईडी के द्वारा दायर किए गए पहले चार्जशीट में Bihar की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी, मीसा भारती, हेमा यादव और अमित कात्याल का नाम शामिल है। दरअसल रेलवे में जमीन के बदले नौकरी से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी के द्वारा राउज एवेन्यू कोर्ट में पिछले दिनों पहली चार्जशीट दाखिल की गई थी, जिसमें ईडी के द्वारा सात लोगों को आरोपी बनाया गया था। इसके अलावा इस मामले में दो कंपनियों को भी आरोपी बनाया गया है।
आरजेडी उपाध्यक्ष Vishwamohan कुमार बीजेपी में हुए शामिल। सुपौल से सांसद रह चुके और JDU के उपाध्यक्ष Vishwamohan कुमार अब बीजेपी में शामिल हो गए हैं। बता दें कि उन्होंने पार्टी की सदस्यता Bihar की राजधानी पटना में स्थित भाजपा के प्रदेश कार्यालय में ग्रहण की, जो कि Bihar प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा ग्रहण कराया गया। वहीं इस दौरान Vishwamohan कुमार के द्वारा कहा गया कि बीजेपी का कोई भी कार्यकर्ता पार्टी के शीर्ष पद पर पहुंच सकता है, तो वहीं आरजेडी में एक परिवार का ही व्यक्ति शीर्ष पद पर बैठ सकता है। सत्ता के लिए ये लोग अपने सनातन धर्म तक का अपमान कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि अब देश की जनता तुष्टिकरण नीति समझ चुकी है। जब से राज्य सरकार में आई है तब से प्रदेश में आपराधिक घटनाओं में बढ़ोतरी हो गई है। अफगानिस्तान के खिलाफ जीत दर्ज कर रोहित शर्मा के नाम जुड़ी खास उपलब्धि। बीते दिन भारत और अफगानिस्तान के बीच हुए टी ट्वेंटी सीरीज के आखिरी मुकाबले में भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा के द्वारा अपने करियर की सर्वश्रेष्ठ पारी खेलते हुए सुपर ओवर में जीत हासिल कर महेंद्र सिंह धोनी के रिकॉर्ड को अपने नाम कर लिया गया है। बता दें कि रोहित शर्मा के द्वारा टी ट्वेंटी में जीत दर्ज कर इस मामले में एम एस धोनी की बराबरी कर ली गई है। मालूम हो कि रोहित शर्मा के द्वारा चौवन टी ट्वेंटी मैचों में बयालीस में जीत हासिल की गई है, तो वहीं बारह मैचों में उनको हार का सामना करना पड़ा। इसी तरह धोनी के द्वारा भी बहत्तर टी ट्वेंटी मैचों में से इकतालीस में जीत दर्ज की गई है, तो वहीं अट्ठाईस में हार का सामना करना पड़ा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि रोहित शर्मा ने उनहत्तर गेंदों में ग्यारह चौके और आठ छक्के के साथ एक सौ इक्कीस रन मारे। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी गुरुवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य छह रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात आठ रुपए प्रति लीटर मिल रहा। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव आठ चार रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव पांच एक रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव शून्य आठ रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव आठ शून्य रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव तीन पांच रुपए प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, वर्तमान में राज्य में कितने Anganwadi केंद्रों का संचालन किया जा रहा है? ऑप्शन ए एक लाख दस हजार, ऑप्शन बी दो लाख दस हजार, ऑप्शन सी एक लाख बीस हजार, ऑप्शन डी एक लाख तीस हजार। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए एक लाख दस हजार। अगला सवाल, द्वितीय इंटर स्तरीय परीक्षा के आवेदन में सुधार करने का मौका कब तक दिया गया है? ऑप्शन ए पंद्रह फरवरी, ऑप्शन बी सोलह फरवरी, ऑप्शन सी अठारह फरवरी, ऑप्शन डी उन्नीस फरवरी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी अठारह फरवरी। अगला सवाल, वर्तमान वित्तीय वर्ष में धान खरीद में बेगूसराय कितने प्रतिशत के साथ दूसरे स्थान पर है? ऑप्शन ए तिरपन दशमलव पांच प्रतिशत, ऑप्शन बी इकतालीस दशमलव छह प्रतिशत, ऑप्शन सी छत्तीस दशमलव सात शून्य प्रतिशत, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी इकतालीस दशमलव छह प्रतिशत। अगला सवाल, रामलला की Pran Pratistha के दिन महावीर मंदिर में कितने बजे भक्तों के बीच शुद्ध देशी घी का हलवा प्रसाद के रूप में वितरण किया जाएगा? ऑप्शन ए रात नौ बजे, ऑप्शन बी सुबह नौ बजे, ऑप्शन सी शाम छह बजे, ऑप्शन डी दोपहर दो बजे। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी दोपहर दो बजे। अगला सवाल, रोहित शर्मा के द्वारा चौवन टी ट्वेंटी मैचों में से कितने में हार दर्ज की गई है? ऑप्शन ए इकतालीस, ऑप्शन बी बारह, ऑप्शन सी अट्ठाईस, ऑप्शन डी बयालीस। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी बारह।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल।
सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, वेद प्रकाश सिंह, उमेश ऋषिदेव, रवि कुमार राम, मोहम्मद सकीर हुसैन, सोनी कुमारी, एजाज खान, नौशद राजा, जितेंद्र ठाकुर, सदाफ परवीन, नन्नू गोलू कुमार, भीम कुमार, ऋषिकेश शाह, अंजू कुमारी, धीरज कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र के सरकारी स्कूलों में कक्षा एक से आठवीं तक के बच्चों को सरकार की ओर से मुफ्त में दिए जाने वाले किताबें सही समय पर मिलते हैं या नहीं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो करना ना भूले। धन्यवाद।